जिला अधिकारी महोदय ने मनरेगा में भ्रष्टाचार करने पर प्रधान के वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकार छीन लिए। मुकदमा भी दर्ज हो चुका है। मथुरा में प्रधान द्वारा मनरेगा में भ्रष्टाचार करने का मामला सामने आया है। जांच में ग्राम प्रधान तत्कालीन सचिव एवं तकनीकी सहायक को दोषी पाया गया। इस पर जिला अधिकारी महोदय ने प्रधान के वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकार छीन लिए। उत्तर प्रदेश के मथुरा में जिला कलेक्टर ने मनरेगा में भ्रष्टाचार के आरोपी नौहझील ब्लॉक की Gram panchayat बिरजूगढ़ी के प्रधान अशोक कुमार के तमाम वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकार सीज कर दिए हैं। प्रधान सहित तीन लोगों के खिलाफ एक अप्रैल को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 एवं धारा 420 के तहत थान आकार नौहझील में मुकदमा दर्ज किया गया था। गांव के ही देवदत्त, अमरपाल, नेम सिंह, सुरेश कुमार और मनीराम ने प्रधान के खिलाफ मनरेगा में भ्रष्टाचार की शिकायत की थी। जांच में प्रधान, तत्कालीन सचिव एवं तकनीकी सहायक को दोषी पाया गया है। जांच के आधार पर थाना नौहझील में तीनों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया गया था। प्राथमिक विद्यालय बिरजूगढ़ी के प्रधानाध्यापक बलवीर सिंह ने 8 फरवरी 2022 को पत्र के माध्यम से बताया कि विद्यालय प्रांगण में तीस ट्रॉली मिट्टी चौदह हजार पाँच सौ रुपयों में डलवाई गई थी, पर लाखों रुपए का किया गया दुरुपयोग। मौके पर जांच की गई, इसमें गड़बड़ी पाई गई। Gram prdhan ने जो दस्तावेज उपलब्ध कराए थे, उनमें मिट्टी डलवाने का खर्च छह हजार दो सौ छब्बीस रुपये बताया। इस प्रकार इक्यावन हजार सात सौ छब्बीस रुपये का दुरुपयोग किया गया। इस मामले में भी प्रधान अशोक कुमार, वर्तमान सचिव धीरेन्द्र पाल सिंह संयुक्त रूप से दोषी पाए गए। जिला अधिकारी महोदय ने पद का दुरुपयोग करने के लिए प्रधान अशोक कुमार के वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकारों को सीज कर दिया है। अब इस प्रकरण की अंतिम जांच लोक निर्माण विभाग प्रांतीय अखंड मथुरा के अधिशासी अभियंता करेंगे।